नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के इस वीडियो में बाल विकास एवं shiksha shastra के टॉप 151 प्लस प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, यह आपके शिक्षक भर्ती एवं टेट एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपको बाल मनोविज्ञान का संपूर्ण निचोड़ देखने को मिलेगा, इसलिए यह आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो में जो प्रश्न लिए गए हैं ये सभी प्रश्न वन लाइनर हैं, केवल प्रश्न और उत्तर ही इस वीडियो में देखेंगे, तो यह काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से और लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न दोस्तों है, पहला प्रश्न है बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है। बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु क्या होता है, प्रश्न पूछा जाता है, तो इसका जवाब है बालक। बालक जो होता है बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु माना जाता है। बाल मनोविज्ञान के माध्यम से दोस्तों बालक में हो रहे शारीरिक परिवर्तन एवं व्यवहारिक परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है। दूसरा प्रश्न है, शिक्षा को द्विध्रुवी किसने कहा है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो शिक्षा को द्विध्रुवी दोस्तों एडम्स ने कहा है, इसे ध्यान रखिएगा। शिक्षा को द्विध्रुवी एडम्स ने कहा है। द्विध्रुव के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं? तो शिक्षक और शिक्षार्थी दो आते हैं द्विध्रुव के अंतर्गत, शिक्षक और शिक्षार्थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिक्षा के तीन ध्रुव कौन-कौन से हैं? शिक्षा के तीन ध्रुव होते हैं, शिक्षक, शिक्षार्थी और पाठ्यक्रम। कौन-कौन होते हैं? शिक्षक, शिक्षार्थी और पाठ्यक्रम। ध्यान रखिएगा, शिक्षा को त्रिध्रुवी मानने वाले प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री कौन थे, ऐसा प्रश्न पूछा जाए तब आपका जवाब होगा जॉन डीवी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, वैदिक काल में शिक्षा का आरंभ किस संस्कार से होता था? मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो इसका जवाब है उपनयन संस्कार से। उपनयन संस्कार से वैदिक काल में शिक्षा का आरंभ होता था। मुस्लिम काल में प्रारंभिक शिक्षा दी जाती थी। मुस्लिम काल में प्रारंभिक शिक्षा दोस्तों मकतब में दी जाती थी। इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, किस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का शिलालेख कहा जाता है? तो याद रखिएगा उड का घोषणा पत्र। उड के घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का शिलालेख कहा जाता है। आगे है, मकतब में किस स्तर की शिक्षा दी जाती है? तो इसका जवाब है दोस्तों प्राथमिक शिक्षा। मकतब में दोस्तों प्राथमिक शिक्षा दी जाती है। तो आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए, यहाँ पर संपूर्ण निचोड़ देखने को मिलेगा। अगला है, मनोविज्ञान मानव एवं पशु व्यवहार का विज्ञान है, यह किसका कथन है? तो यह दोस्तों मॉर्गन का कथन है। याद रखिएगा, कथन से एग्जाम में प्रश्न जरूर पूछा जाता है। तो मनोविज्ञान मानव एवं पशु व्यवहार का विज्ञान है, यह कथन है मॉर्गन का। अगला प्रश्न है, किसके अनुसार मनोविज्ञान चेतना का विज्ञान है? तो राइट आंसर है इसका जेम्स के अनुसार। जेम्स के अनुसार दोस्तों मनोविज्ञान चेतना का विज्ञान है। अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह कथन किसका है? यह कथन है दोस्तों स्किनर का। याद रखिएगा, स्किनर ने कहा था मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, शैशवावस्था का समय है। शैशवावस्था का समय क्या होता है? तो शैशवावस्था का समय होता है दोस्तों जन्म से छह वर्ष तक। जन्म से छह वर्ष तक का समय शैशवावस्था का समय होता है। एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, बाल्यावस्था का समय क्या होता है? बाल्यावस्था का समय दोस्तों छह से लेकर बारह वर्ष होता है। और किशोरावस्था का समय क्या होता है? किशोरावस्था का समय दोस्तों बारह से लेकर अठारह वर्ष तक होता है। तो इसे ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे तेज शारीरिक विकास होता है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। सबसे तेज शारीरिक विकास कब होता है? तो इसका आंसर है दोस्तों शैशवावस्था में। शैशवावस्था में सबसे तेज शारीरिक विकास होता है। आगे बढ़ते हैं, शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल कहा है, किसने कहा है? तो इसका जवाब है वेलेंटाइन ने। वेलेंटाइन ने दोस्तों शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल कहा है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। यहाँ पर जितने भी प्रश्न लिए गए हैं सभी प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तीन से छह वर्ष तक बच्चा अर्ध स्वप्नों में रहता है, यह विचार किसका है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों थॉर्नडाइक का विचार है। तीन से छह वर्ष तक बच्चा अर्ध स्वप्नों में रहता है, यह विचार थॉर्नडाइक का है। आगे बढ़ते हैं, मनुष्य को जो कुछ बनना होता है प्रारंभ के चार पांच वर्षों में बन जाता है, यह कथन किसका है? यह कथन है दोस्तों सिगमंड फ्रायड का। किसका है? सिगमंड फ्रायड का कथन है, मनुष्य को जो कुछ बनना होता है प्रारंभ के चार पांच वर्षों में बन जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, फ्रायड के अनुसार लड़कियों में कौन सी ग्रंथि पाई जाती है? देखिए दोस्तों, फ्रायड के अनुसार लड़कियों में इलेक्ट्रा ग्रंथि पाई जाती है, जिसके कारण लड़कियां अपने पिता से अधिक लगाव रखती हैं, इलेक्ट्रा ग्रंथि के कारण। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, फ्रायड के अनुसार लड़कों में कौन सी ग्रंथि पाई जाती है? फ्रायड के अनुसार लड़कों में दोस्तों ओडिपस ग्रंथि पाई जाती है, जिसके कारण लड़के अपनी माता से अधिक लगाव रखते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वप्रेम की भावना का विकास होता है। स्वप्रेम की भावना का विकास दोस्तों शैशवावस्था में होता है, इसे ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, शिक्षा की किंडरगार्टन पद्धति का प्रतिपादन किया था, किसने किया था? तो इसका राइट आंसर है फ्रॉवेल ने। फ्रॉवेल ने दोस्तों शिक्षा की किंडरगार्टन पद्धति का प्रतिपादन किया था। भूख और प्यास है, भूख और प्यास दोस्तों एक जन्मजात प्रेरक है, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, बालक की प्रथम पाठशाला है, बालक की प्रथम पाठशाला परिवार होता है, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, डाल्टन प्रणाली के जन्मदाता हैं, डाल्टन प्रणाली के जन्मदाता मिस हेलेन पार्कहर्स्ट हैं, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। समूह की आयु होती है, समूह की आयु दोस्तों बाल्यावस्था को कहा जाता है, इसे याद रखिएगा। समूह की आयु बाल्यावस्था को कहा जाता है।
और चुस्ती की आयु होती है, चुस्ती की आयु भी दोस्तों बाल्यावस्था को कहा जाता है। बाल्यावस्था को समूह की आयु और चुस्ती की आयु भी कहा जाता है। और साथ में दोस्तों गंदी आयु भी कहा जाता है बाल्यावस्था को। गंदी आयु किसे कहा जाता है? बाल्यावस्था को कहा जाता है। ये सभी प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं, टेट एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ध्यान से आप लोग देखते चलिए। अगला प्रश्न है, बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता काल किसने कहा है? तो इसका जवाब है दोस्तों रॉस ने कहा है। बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता काल कहा है। आगे बढ़ते हैं, बाल्यावस्था को संवेगात्मक विकास का अनोखा काल कहा है किसने? कोल और ब्रूस ने कहा है। बाल्यावस्था को संवेगात्मक विकास का अनोखा काल कोल और ब्रूस ने कहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संग्रह करने की प्रवृत्ति किस अवस्था में पाई जाती है? तो इसका जवाब है बाल्यावस्था में। बाल्यावस्था में संग्रह करने की प्रवृत्ति पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं, किशोरावस्था बड़े दबाव, तनाव, तूफान तथा संघर्ष की अवस्था है, यह किसने कहा है? तो यह दोस्तों स्टेनले हॉल ने कहा है। स्टेनले हॉल का यह कथन है, काफी ज्यादा प्रसिद्ध कथन है। अगला प्रश्न है, किशोर ही वर्तमान की शक्ति और भावी आशा को प्रस्तुत करता है, यह किसका कथन है? यह क्रो एवं क्रो का कथन है। कथन से प्रश्न आता है, इसलिए आप लोग देखते हुए चलिए। अगला प्रश्न है, संवेगात्मक विकास में किस अवस्था में तीव्र परिवर्तन होता है? इसका जवाब है किशोरावस्था में। संवेगात्मक विकास में किशोरावस्था में तीव्र परिवर्तन होता है। एडोलसेंस किसकी रचना है? एडोलसेंस दोस्तों ये जी एस हॉल की रचना है, याद रखिएगा। एडोलसेंस जी एस हॉल की रचना है। अगला प्रश्न है, कक्षा एक और दो स्तर के बच्चे कैसे शीघ्र सीखते हैं? तो इसका जवाब है मूर्त अनुभवों से शीघ्र सीखते हैं। कक्षा एक और दो स्तर के बच्चे मूर्त अनुभवों से शीघ्र सीखते हैं। अगला है, स्टेनले हॉल के अनुसार अधिक तनाव और तूफान की अवस्था है, तो इसका जवाब है किशोरावस्था। किशोरावस्था अधिक तनाव और तूफान की अवस्था है। अगला प्रश्न है, मानव विकास की व्यवस्था जिसे सुनहरी अवस्था कहा जाता है वह है बाल्यावस्था। बाल्यावस्था को दोस्तों सुनहरी अवस्था कहा जाता है। वीर पूजा की भावना जागृत होती है, इंपॉर्टेंट है, तो किशोरावस्था में दोस्तों वीर पूजा की भावना जागृत होती है। अगला है, तनाव और क्रोध की अवस्था है, तनाव और क्रोध की अवस्था किशोरावस्था है। अगला प्रश्न है, शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है? इसका जवाब है बाल्यावस्था में। बाल्यावस्था में शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास होता है। बालक के शारीरिक व क्रियात्मक विकास की दिशा होती है, तो इसकी दिशा होती है सिर से पैर तथा शरीर के मध्य से बाहर की ओर होती है। बालक के शारीरिक व क्रियात्मक विकास की दिशा दोस्तों सिर से पैर तथा शरीर के मध्य से बाहर की ओर होती है। परिवार एक साधन है, कैसा साधन है? परिवार दोस्तों एक अनौपचारिक शिक्षा का साधन है, इसको याद रखिएगा, अनौपचारिक शिक्षा का साधन है परिवार। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। प्रतिभाशाली माता पिता के संतान कम प्रतिभाशाली तथा निम्न कोटि के माता पिता की संतान उच्च प्रतिभाशाली की प्रवृत्ति कहलाती है। देखिए दोस्तों, प्रतिभाशाली माता पिता के संतान कम प्रतिभाशाली तथा निम्न कोटि के माता पिता की संतान उच्च प्रतिभाशाली, ये जो प्रवृत्ति होती है यह दोस्तों प्रत्यागमन कहलाती है। क्या कहलाती है? प्रत्यागमन कहलाती है, इसे ध्यान रखिएगा।
वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का पूर्ण योग है, यह कथन किसका है? यह कथन दोस्तों बी एन झा का है, इसे याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डेमोक्रेसी एंड एजुकेशन पुस्तक लिखी है, किसने लिखी है? इसका जवाब है डीवी ने लिखी है डेमोक्रेसी एंड एजुकेशन नामक पुस्तक। अगला प्रश्न है, वंशानुगत रोग है, वंशानुगत रोग दोस्तों वर्णांधता और हीमोफीलिया है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, बच्चे अपनी समझ से विश्व की परिकल्पना करते हैं, यह कथन किसने दिया है? यह कथन जीन पियाजे ने दिया है। बच्चे अपनी समझ से विश्व की परिकल्पना करते हैं, यह कथन जीन पियाजे का है। अगला प्रश्न है, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत किसने दिया है? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दोस्तों जीन पियाजे ने दिया है, इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, संवेदी गामक अवस्था का समय क्या है? पूछा जाता है प्रश्न, तो संवेदी गामक अवस्था का समय जन्म से दो वर्ष होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था का समय क्या होता है? तो इसका समय दो से सात वर्ष होता है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था का समय। अगला प्रश्न है दोस्तों, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का समय क्या है? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का समय दोस्तों सात से ग्यारह वर्ष होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था का समय क्या होता है? तो इसका समय दोस्तों ग्यारह से पंद्रह वर्ष होता है। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। नेक्स्ट प्रश्न है, किस अवस्था में बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है? इसका जवाब है दोस्तों मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा जो होता है वह तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ कर देता है। अगला प्रश्न है, नैतिक दुविधा एवं नैतिक तर्कणा को किसने प्रतिपादित किया? तो इसका जवाब है लॉरेंस कोहलबर्ग ने प्रतिपादित किया। अगला प्रश्न देखेंगे, पियाजे के अनुसार कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ करता है? तो इसका जवाब है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखते हुए चलिए, ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी टॉपिक से प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, बस आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। नैतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया? इसका जवाब है कोहलबर्ग ने दिया। नैतिक विकास का सिद्धांत दोस्तों कोहलबर्ग ने दिया था, ठीक है। अगला है आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत किसने दिया? तो मैस्लो ने दिया है आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आत्मसातकरण तथा समायोजन की प्रक्रिया किससे संबंधित है? तो इसका जवाब है संज्ञानात्मक विकास से संबंधित है या फिर अनुकूलन से संबंधित है। अगला प्रश्न है, कोहलबर्ग का सिद्धांत किसकी व्याख्या करता है? इसका जवाब है नैतिक विकास की व्याख्या करता है, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एनसीटीई का पूर्ण रूप है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। एनसीटीई का पूर्ण रूप दोस्तों national council for teacher education होता है, हिंदी में इसे राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ते हैं, भावात्मक एकता समिति के अध्यक्ष कौन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट है, भावात्मक एकता समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर संपूर्णानंद, ठीक है, याद रखिएगा इनको। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब हुई थी? राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत दोस्तों 1988 में हुई थी। कब हुई थी? 1988 में हुई थी। सीखने की प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए। सीखने की प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका दोस्तों सुगमकर्ता की होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? सुगमकर्ता की होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, बुद्धिलब्धि निकालने का सूत्र है। बुद्धिलब्धि निकालने का सूत्र होता है मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु गुणे सौ। क्या होता है? मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु गुणे सौ। आगे बढ़ते हैं, स्टैनफोर्ड बीने परीक्षण किसका मापन करता है? इसका जवाब है बुद्धि का मापन करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मनोवैज्ञानिक ने मानसिक आयु का संप्रत्यय दिया? इसका जवाब है दोस्तों बीने ने। बीने ने दोस्तों मानसिक आयु का संप्रत्यय दिया था। नेक्स्ट है, बुद्धिलब्धि मापने का जन्मदाता है। बुद्धिलब्धि मापने का जन्मदाता दोस्तों टर्मैन है। कौन है? टर्मैन है। नेक्स्ट प्रश्न है, बुद्धि का सामूहिक परीक्षण कौन सा है? तो इसका जवाब है आर्मी बीटा परीक्षण। आर्मी बीटा परीक्षण दोस्तों बुद्धि का सामूहिक परीक्षण है। नेक्स्ट है, बुद्धिलब्धि के आधार पर मंद बुद्धिता के स्तर पर सही क्रम क्या है? तो सही क्रम है दोस्तों जड़ बुद्धि, उसके बाद अल्प बुद्धि, उसके बाद मंद बुद्धि। जड़ बुद्धि वाले जो बालक होते हैं उनकी आईक्यू इकहत्तर से कम होती है और अल्प बुद्धि वाले बालकों की आईक्यू इकहत्तर से अस्सी होती है और मंद बुद्धि वाले बालकों की आईक्यू अस्सी से इक्यानवे होती है। याद रखिएगा, बुद्धि सीखने की योग्यता है, यह कथन किसका है? यह कथन दोस्तों बकिंघम का है। किसका है? बकिंघम का है। बुद्धि सीखने की योग्यता है। आगे बढ़ते हैं, बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत किसने दिया? बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत दोस्तों स्पीयरमैन ने दिया था, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, जिनकी बुद्धि लब्ध सौ या इसके आसपास होती है वे माने जाते हैं, वे दोस्तों सामान्य बुद्धि के बालक माने जाते हैं जिनकी बुद्धि लब्ध सौ या फिर इसके आसपास होती है। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखते हुए चलिए। नेक्स्ट है, बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के पिता हैं, इसका जवाब है थॉर्नडाइक हैं। बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के पिता थॉर्नडाइक हैं। बुद्धि के बहुविध सिद्धांत के पिता हैं, तो बुद्धि के बहुविध सिद्धांत के पिता हावर्ड गार्डनर हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन संबंधित है। आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन दोस्तों ये अपसारी चिंतन से संबंधित है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन अपसारी चिंतन से संबंधित है। नेक्स्ट है, सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है, यह कथन किसका है? यह कथन है दोस्तों क्रो एंड क्रो का, क्रो एवं क्रो का कथन है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, पूर्व अनुभव के आधार पर संवेदना को अर्थ प्रदान करना क्या कहलाता है? तो दोस्तों इसे प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। पूर्व अनुभव के आधार पर संवेदना को अर्थ प्रदान करना प्रत्यक्ष ज्ञान कहलाता है। नेक्स्ट है, मौलिकता, नमनीयता तथा प्रवाह किसके घटक हैं? ये दोस्तों सृजनात्मकता के घटक हैं, मौलिकता, नमनीयता तथा प्रवाह, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय किसने दिया था? सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय दोस्तों युंग ने दिया था, मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, इदम अहम व परा अहम किस संरचना के भाग हैं? तो याद रखिएगा व्यक्तित्व के भाग हैं। इदम अहम व परा अहम जो है ये व्यक्तित्व के भाग हैं। नेक्स्ट है, अंतर्मुखी व्यक्तित्व एवं बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया था? तो इसका जवाब है युंग ने किया था, अंतर्मुखी व्यक्तित्व एवं बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण। नेक्स्ट है, सोलह पीएफ का प्रयोग किसके मापन हेतु किया जाता है? तो सोलह पीएफ का प्रयोग दोस्तों व्यक्तित्व के मापन हेतु किया जाता है, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, टी ए टी की रचना किसने की थी? टी ए टी की रचना दोस्तों मॉर्गन व मूरे ने की थी। किसने की थी? मॉर्गन व मूरे ने की थी। टी ए टी परीक्षण में कितने कार्डों का प्रयोग होता है, यह प्रश्न पूछा जाता है, तो इसका जवाब है इकतीस कार्डों का प्रयोग किया जाता है टी ए टी परीक्षण में। नेक्स्ट है, सीलगुण सिद्धांत के प्रवर्तक थे। सीलगुण सिद्धांत के प्रवर्तक दोस्तों अल्पोर्ट थे, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा।
नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। शरीर रचना सिद्धांत के प्रवर्तक थे, शरीर रचना सिद्धांत के प्रवर्तक दोस्तों सेल्डन थे। कौन थे? सेल्डन थे, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, रोरसा स्याही धब्बा परीक्षण किसने किया? रोरसा स्याही धब्बा परीक्षण दोस्तों हरमन रोरसा ने किया था। किसने किया था? हरमन रोरसा ने किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, मनोविश्लेषणात्मक प्रणाली के जन्मदाता हैं, तो इसका जवाब है सिगमंड फ्रायड। सिगमंड फ्रायड दोस्तों मनोविश्लेषणात्मक प्रणाली के जन्मदाता हैं। सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए, यह वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक शिशु जन्म के बाद प्रथम पंद्रह माह में भाषा विकास की किस अवस्था में होता है? तो इसका जवाब है पूर्व वाक अवस्था में, प्री स्पीच स्टेज में होता है, पूर्व वाक अवस्था में होता है, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट है, दूसरे वर्ष के अंत में शिशु का शब्द भंडार होता है। दूसरे वर्ष के अंत में शिशु का शब्द भंडार दोस्तों सौ शब्दों का होता है, इसको याद रखिएगा। लिंग भेद क्या है? लिंग भेद दोस्तों एक सामाजिक संरचना है। क्या है? लिंग भेद एक सामाजिक संरचना है। प्रश्न दोस्तों छोटे छोटे हैं, लेकिन ये प्रश्न एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर आप लोग देखिएगा। अगला प्रश्न है, थर्स्टन तथा लिकर्ट किसके मापन से संबंधित है? तो इसका जवाब है ये अभिवृत्ति के मापन से संबंधित है, थर्स्टन और लिकर्ट। नेक्स्ट है, चुनाव में अपने मताधिकार का प्रयोग करना किस मूल्य से संबंधित है? इसका जवाब है दोस्तों प्रजातांत्रिक मूल्य से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, व्यक्तिगत विभिन्नता से संबंधित प्रत्यय पर सर्वप्रथम किस मनोवैज्ञानिक ने कार्य किया? तो इसका जवाब है गाल्टन ने कार्य किया, व्यक्तिगत विभिन्नता से संबंधित प्रत्यय पर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बच्चों का मूल्यांकन होना चाहिए। बच्चों का मूल्यांकन दोस्तों सतत एवं व्यापक मूल्यांकन होना चाहिए, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा मूल्यांकन होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, कौन सा अभिलेख छात्रों की योग्यता, रुचि, क्षमताओं एवं प्रतिक्रियाओं की जांच करने हेतु रखा जाता है? तो इसका जवाब है संचयी अभिलेख। संचयी अभिलेख जो होता है यह छात्रों की योग्यता, रुचि, क्षमताओं एवं प्रतिक्रियाओं की जांच करने हेतु रखा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, मूल्यांकन सत्र की समाप्ति के बाद किया जाता है। देखिए दोस्तों, मूल्यांकन सत्र की समाप्ति के बाद योगात्मक मूल्यांकन किया जाता है। कौन सा मूल्यांकन? योगात्मक मूल्यांकन किया जाता है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के संविधान में किसके लिए निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा है? तो याद रखिएगा चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा है। नेक्स्ट प्रश्न है, मानक कौन निर्धारित करता है? इसका जवाब है दोस्तों एनसीटीई या राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद जिसे कहते हैं, ये दोस्तों मानक निर्धारित करता है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, किस अनुच्छेद में नागरिकों के मूलभूत कर्तव्यों की चर्चा की गई है? तो याद रखिएगा अनुच्छेद इक्यावन ए में नागरिकों के मूलभूत कर्तव्यों की चर्चा की गई है। एनसीएफ 2005 किस प्रकार की शिक्षण प्रणाली को प्रोत्साहित करता है? तो इसका जवाब है दोस्तों समावेशी शिक्षा को प्रोत्साहित करता है एनसीएफ 2005। चलिए आगे बढ़ते हैं। एनसीएफ 2005 बल देता है, किस पर बल देता है? इसका जवाब है कर के सीखने पर बल देता है। एनसीएफ 2005 कर के सीखने पर बल देता है। नेक्स्ट प्रश्न है, गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता कहलाती है। देखिए दोस्तों, गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता डिस्प्रेक्सिया कहलाती है। क्या कहलाती है? डिस्प्रेक्सिया कहलाती है, इसको याद रखिएगा। डिस्फेजिया किससे संबंधित है? याद रखिएगा डिस्फेजिया दोस्तों ये भाषा विकार से संबंधित है। डिस्फेजिया गणना विकार से संबंधित है। गणना विकार से क्या संबंधित है? इसका जवाब है दोस्तों डिसकैलकुलिया। ये सभी प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। सुपर टेट में भी पूछे जाते हैं और टेट में भी पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? इसका जवाब है पठन विकार से संबंधित है। डिसलेक्सिया दोस्तों ये पठन विकार से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, किस पद्धति का उपयोग करते हुए हकलाने की समस्या से निपटा जा सकता है? इसका जवाब है दोस्तों प्रवर्धित वाक के द्वारा। प्रवर्धित वाक मतलब देर तक बोलना या लंबे समय तक भाषण, तो इसके द्वारा दोस्तों प्रवर्धित वाक पद्धति का प्रयोग करके हकलाने की समस्या से निपटा जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है, राष्ट्रीय दृष्टिबाधितार संस्थान एनआईवीएच स्थित है। एनआईवीएच का फुल फॉर्म होता है national institute for the visually handicapped. तो याद रखिएगा राष्ट्रीय दृष्टिबाधितार संस्थान देहरादून में स्थित है। कहां पर? देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट है, डिस्ग्राफिया किससे संबंधित है? डिस्ग्राफिया दोस्तों ये लेखन संबंधी विकार से संबंधित है। नेक्स्ट है, किस प्रकार के बच्चों की शिक्षा हेतु सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया जाता है? इसका जवाब है मूक बधिर के लिए सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रेल लिपि का आविष्कार किसने किया था? तो ब्रेल लिपि का आविष्कार दोस्तों 1821 में एक नेत्रहीन फ्रांसीसी लेखक लुई ब्रेल ने किया था। कौन किया था? लुई ब्रेल ने किया था। यह इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा, सुपर टेट एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया था। नेक्स्ट है, ब्रेल लिपि का प्रयोग निम्न में से किन के लिए किया जाता है? इसका जवाब है दृष्टिबाधित के लिए किया जाता है ब्रेल लिपि का प्रयोग। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय पुनर्वास परिषद की स्थापना किस प्रकार के बच्चों की शिक्षा के लिए की गई है? इसका जवाब है दिव्यांग बच्चों के लिए की गई है या फिर शारीरिक रूप से अक्षम बच्चों के लिए की गई है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, जड़ बुद्धि वाले बालक का आईक्यू होती है। जड़ बुद्धि वाले बालक का आईक्यू दोस्तों इकहत्तर से कम होता है, इसको ध्यान रखिएगा। जड़ बुद्धि वाले जो बालक होते हैं उनका आईक्यू इकहत्तर से कम होता है। किसी व्यक्तिगत समस्या हेतु एक अनुपात एक निर्देशन कहलाता है व्यक्तिगत निर्देशन। क्या कहलाता है? व्यक्तिगत निर्देशन कहलाता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इनको। नेक्स्ट है, अगर शिक्षक छात्र को विषय चुनने में मदद करे तो यह इसकी कौन सी भूमिका है? तो यह इसकी दोस्तों परामर्शदाता की भूमिका है या फिर आप कह सकते हैं सुविधा प्रदाता की भूमिका है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रमापीकृत परीक्षण क्यों कराए जाते हैं? देखिए दोस्तों, प्रमापीकृत परीक्षण प्रतिभाशाली बच्चों की पहचान के लिए कराए जाते हैं, प्रतिभाशाली बालकों की पहचान के लिए कराए जाते हैं प्रमापीकृत परीक्षण। नेक्स्ट है, प्रतिभाशाली बालकों के शिक्षण में मानसिक उद्वेलन तकनीक किस चिंतन के महत्व पर बल देता है? इसका जवाब है सृजनात्मक चिंतन के महत्व पर बल देता है या आप कह सकते हैं अपसारी चिंतन के महत्व पर बल देता है। नेक्स्ट है, अपव्यय एवं अवरोधन की समस्या मुख्यतः किस शिक्षा स्तर से संबंधित है? इसका जवाब है दोस्तों प्राथमिक शिक्षा स्तर से संबंधित है अपव्यय एवं अवरोधन की समस्या। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, सीखने के नियम के प्रतिपादक हैं। सीखने के नियम के प्रतिपादक दोस्तों थॉर्नडाइक हैं, इन्हें याद रखिएगा।
नेक्स्ट प्रश्न है, अधिगम का क्रिया प्रसूत सिद्धांत दिया गया किसके द्वारा? इसका जवाब है दोस्तों स्किनर के द्वारा दिया गया अधिगम का क्रिया प्रसूत सिद्धांत। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता कहलाती है विस्मृति। क्या कहलाती है? विस्मृति कहलाती है। इसको याद रखिएगा, सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता विस्मृति कहलाती है। एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान का दूसरी परिस्थिति में उपयोग कहलाता है सीखने में स्थानांतरण। क्या कहलाता है? सीखने में स्थानांतरण कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, यह कथन दोस्तों स्किनर का है। किसका है? स्किनर का कथन है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, कठोर शिल्प उपागम किस सिद्धांत पर आधारित है? इसका जवाब है दोस्तों इंजीनियरिंग के सिद्धांत पर आधारित है कठोर शिल्प उपागम। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, प्रोजेक्ट प्रणाली का प्रतिपादन किसने किया? इसका जवाब है दोस्तों किलपैट्रिक ने किया प्रोजेक्ट प्रणाली का प्रतिपादन। नेक्स्ट प्रश्न है, किंडरगार्टन प्रणाली का प्रतिपादन किसने किया? इसका जवाब है दोस्तों फ्रोबेल ने किया था किंडरगार्टन प्रणाली का प्रतिपादन। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, मस्तिष्क उद्वेलन तकनीक का प्रतिपादन किसने किया? इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मस्तिष्क उद्वेलन तकनीक का प्रतिपादन ऑसबोर्न ने किया था। तो यहाँ पर जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, लास्ट तक वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। डाल्टन शिक्षण विधि का विकास किसने किया है? इसका जवाब है दोस्तों मिस हेलेन पार्कहर्स्ट ने किया है। नेक्स्ट है, प्रयोजना विधि के प्रतिपादक हैं। प्रयोजना विधि के प्रतिपादक दोस्तों किलपैट्रिक हैं। कौन है? किलपैट्रिक हैं, इनको याद रखिएगा। अभिक्रमित अधिगम किसके सिद्धांत पर आधारित है? इसका जवाब है दोस्तों बी एफ स्किनर के सिद्धांत पर आधारित है, या आप कह सकते हैं क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट प्रश्न है, गैने के अधिगम पदानुक्रम में अधिगम की सर्वोच्च अवस्था है, तो इसका जवाब है दोस्तों समस्या समाधान। देखिए दोस्तों, गैने से संबंधित प्रश्न सुपर टेट एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो गैने के अधिगम पदानुक्रम की कुल आठ अवस्थाएं होती हैं, तो आइए इन्हें देख लेते हैं कौन कौन सी होती हैं। पहली अवस्था है दोस्तों संकेत अधिगम, और दूसरी अवस्था है उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम, तीसरा है श्रृंखला अधिगम, चौथा है शाब्दिक अधिगम, और पांचवा है बहुविभेद अधिगम, और छठा है संप्रत्यय अधिगम, सातवां है सिद्धांत अधिगम, आठवां है समस्या समाधान अधिगम। ये आठों अवस्थाओं को आपको याद रखना चाहिए क्रम से, क्योंकि इनसे संबंधित प्रश्न सुपर टेट एग्जाम में जरूर प्रश्न पूछा जाता है। यदि आप कक्षा में ज्यादा छात्रों की प्रतिभागिता चाहते हैं तो आप शिक्षण की कौन सी विधि का चुनाव करेंगे? इसका जवाब है दोस्तों विचार विमर्श विधि का चुनाव करेंगे, या आप सामूहिक परिचर्चा विधि का चुनाव करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। पाठ्य योजना निर्माण में पंचपदी प्रणाली के प्रणेता कौन थे? इसका जवाब है दोस्तों हर्बर्ट थे। पंचपदी प्रणाली के प्रणेता हर्बर्ट थे, इन्हें याद रखिएगा। प्रयोजना शिक्षण विधि के प्रणेता कौन थे? प्रयोजना शिक्षण विधि के प्रणेता दोस्तों विलियम एच किलपैट्रिक थे। कौन थे? विलियम एच किलपैट्रिक थे। नेक्स्ट प्रश्न है, ह्यूरिस्टिक विधि के प्रतिपादक कौन थे? ह्यूरिस्टिक विधि के प्रतिपादक दोस्तों आर्मस्ट्रांग थे। कौन थे?
आर्मस्ट्रांग थे, इन्हें याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, बालक के व्यवहार का कौन सा पक्ष उसकी रुचियों तथा मनोवृत्तियों से संबंधित होता है? इसका जवाब है भावात्मक पक्ष। भावात्मक पक्ष उसकी रुचियों तथा मनोवृत्तियों से संबंधित होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, शैक्षिक तकनीक तृतीय का दूसरा नाम क्या है? शैक्षिक तकनीक तृतीय का दूसरा नाम प्रणाली विश्लेषण है या प्रणाली उपागम है। नेक्स्ट है, आगमन और निगमन विधि के जनक कौन है? देखिए दोस्तों, आगमन और निगमन विधि के जनक अरस्तु हैं, याद रखिएगा। प्रश्नोत्तर या सुकराती विधि के जनक कौन है? प्रश्नोत्तर या सुकराती विधि के जनक सुकरात हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, सभी प्रश्न ध्यान से देखते हुए चलिए। किंडरगार्टन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? किंडरगार्टन का शाब्दिक अर्थ दोस्तों बच्चों का बगीचा होता है, इसको याद रखिएगा। बेसिक शिक्षा प्रणाली के जनक कौन है? बेसिक शिक्षा प्रणाली के जनक महात्मा गांधी हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, छात्रों को ठीक शाबाश बहुत अच्छा कहना है, यह क्या है? सकारात्मक शाब्दिक पुनर्बलन है। छात्रों को ठीक शाबाश बहुत अच्छा कहना, यह सकारात्मक शाब्दिक पुनर्बलन है, इसको याद रखिएगा। सीखने के प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? इसका जवाब है ई एल थॉर्नडाइक ने किया था। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, दंड किस प्रकार का पुनर्बलन है? देखिए दोस्तों, दंड जो है ये ऋणात्मक पुनर्बलन या फिर नकारात्मक पुनर्बलन है। नेक्स्ट है, अधिगम के प्राथमिक सिद्धांतों के प्रणेता कौन है? इसका जवाब है ई एल थॉर्नडाइक, ये अधिगम के प्राथमिक सिद्धांतों के प्रणेता हैं। नेक्स्ट है, कक्षा शिक्षण के उपरांत छात्रों की अधिगम संबंधित समस्याओं को जानने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? इसका जवाब है निदानात्मक परीक्षण किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, एल्बर्ट बंडूरा निम्न में से किससे संबंधित है? इसका जवाब है सामाजिक अधिगम सिद्धांत से संबंधित है एल्बर्ट बंडूरा। नेक्स्ट प्रश्न है, तत्परता का नियम किसने दिया है? तत्परता का नियम दोस्तों थॉर्नडाइक ने दिया है। और नेक्स्ट प्रश्न है, सीखने के प्रयास और भूल सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो सीखने के प्रयास एवं भूल सिद्धांत के प्रतिपादक थॉर्नडाइक ही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सीखने का क्लासिकल कंडीशनिंग सिद्धांत प्रतिपादित किया था, इसका जवाब है पावलोव ने। पावलोव ने दोस्तों सीखने का क्लासिकल कंडीशनिंग सिद्धांत प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट प्रश्न है, सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? यह कथन दोस्तों वुडवर्थ का है। सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? वुडवर्थ का है। चलिए कुछ प्रश्न और हैं, इसे भी देख लेते हैं। सीखी गई क्रिया का अन्य समान परिस्थितियों में उपयोग किया जाना क्या कहलाता है? उसे दोस्तों हम अधिगम स्थानांतरण कहते हैं। नेक्स्ट है, संवेगों की उत्पत्ति होती है। संवेगों की उत्पत्ति दोस्तों मूल प्रवृत्तियों से होती है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, संवेग शब्द का अर्थ क्या है? संवेग शब्द का अर्थ होता है उत्तेजना या फिर भाव में उथल पुथल। नेक्स्ट प्रश्न है, मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से किसने वर्गीकृत किया है? इसका जवाब है मैकडूगल ने वर्गीकृत किया है मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से। नेक्स्ट प्रश्न है, संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन किसका है? यह कथन दोस्तों वुडवर्थ का है। वुडवर्थ ने कहा है संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है। नेक्स्ट है, उपलब्धि अभिप्रेरणा है। उपलब्धि अभिप्रेरणा दोस्तों चुनौतीपूर्ण कार्य करने में डटे रहने की प्रवृत्ति को कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक व्यक्ति के जीवन में नाम व प्रशंसा कमाने की इच्छा किस प्रकार का अभिप्रेरक है? इसका जवाब है आंतरिक अभिप्रेरक है। कैसा है? आंतरिक अभिप्रेरक है।
संघनन का सिद्धांत किससे संबंधित है? इसका जवाब है दोस्तों स्मृति से संबंधित है संघनन का सिद्धांत। आगे बढ़ते हैं, सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता कहलाती है विस्मृति। क्या कहलाती है? विस्मृति कहलाती है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सांख्यिकी में वह रेखा चित्र जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है क्या कहलाता है? उसे दोस्तों स्तंभाकृति कहते हैं। क्या कहते हैं? स्तंभाकृति कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, उपनयन संस्कार किस शिक्षा काल में किया जाता था? इसका जवाब है दोस्तों वैदिक काल में किया जाता था उपनयन संस्कार। नेक्स्ट प्रश्न है, पैथोलॉजी ऑफ ब्रेन नामक पुस्तक किसके द्वारा प्रकाशित है? इसका जवाब है दोस्तों क्रेपलिन द्वारा प्रकाशित है पैथोलॉजी ऑफ ब्रेन नामक पुस्तक। तो इस प्रकार से दोस्तों आज का वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। ये सभी प्रश्न आपके सुपर टेट और टेट एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।